हे गाईज वेलकम बेक टो दी PCIT टेकनिकल ग्यान चैनल मैं सपना पंडे आपकी यह जो केटर आज आज आपके लिए फिर से बहुत थी इंपोर्टेंट और इंट्रेस्टिन सेसन लेके आईए वो जी हाँ गाईज यह टापिक होने वाला है OES से रिलेटेड कुछ वीवर्स कमेंट किया था कि मैं प्लीज हमें सब्सक्राइब कर लिजे साथ ही साथ बिल आइक उन को भी प्रस कर लिजे तो लेट स वेगिन दवीडियो चलते हैं हम जैसा कि हमारी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है हमें पढ़ना है Windows व्रिनेक्स लिनेक्स जी हाँ गाईज हम इसमें कि किस operating system में ज़्यादा खुबी होती है, कौन सा operating system ज़्यादा अच्छा होने वाला है, comparison between Windows and Linux, हम करेंगे guys, तो चलते हैं अपनी slide की और हम उस पे रुप करेंगे कि कैसा होने वाला है, तो आपके screen के सामने हम करेंगे Linux versus Windows, तो चलते हैं, start करते हैं, पढ़ते हैं, क्या है, Linux free और open source operating system है, जिसमें कि source code को हम देख सकते हैं, उसे modify कर सकते हैं, और उसे update कर सकते हैं, कहने का means यह है guys, जो आपका Linux है, वो बिल्कुल free of cost है, और open source का मतलब है, कि आपका जो operating system हो, वो आपके लिए एकदम openly रहेगा, that means, कि जिसमें आप खुद से, यानि कि जो user होते हैं, वो modify भी कर सकते हैं, और update भी कर सकते हैं, वहीं जो आपका Windows होता है, वो commercial, जबकि Windows एक वाड़िजिक operating system कहने का means, यह है guys, जो आपका Windows है, वो commercial purpose से होता है, और यह free of cost भी नहीं होता, ना ही यह open source होता है, because of, हम इसमें अपने according ना कोई update कर सकते हैं, ना कोई modify कर सकते हैं, या कुछ भी update करना होगा, तो हम पने आपसे ही कर लेते हैं, तो यह हो गया Linux और Windows में पहला difference, क्या है difference, Linux free और open source है, जिसको हम पने according modify, update कर सकते हैं, वही जो आपका Windows है, वो commercial purpose से हैं, और उसको हम पने according modify और update नहीं कर सकते हैं, चलते हैं, second point में guys, जो आपका Linux होता है, Linux operating system म कि किसी प्रकार के antivirus को install करने के जुरूत नहीं होती है, Linux Windows की तुलना में उच्छ सुरक्षा प्रदान करता है, क्योंकि Linux open source है, क्याने कमींस यह guys, पहले दूसरी point हम देख लेते हैं, इसको explain करते हैं, वही दूसरी ओर जो आपको Windows है, जब आप अपनी computer में Windows install करते हैं, त उसमें कोई भी antivirus install नहीं करना पड़ता है, क्योंकि यह open source होता है, जब हम इसको open system में install करते हैं, तो by default हमारे system में ऐसे software generate हो जाते हैं, जिससे हमें malware, spyware किसी कभी खतरा नहीं रहता, हमारे data secure होते हैं, और यह कफी ज़्यादा हमारे privacy में दखलंदाजी भी नहीं करता है, वहीं जो आपका windows है, अगर आप उसे install करते हैं, तो आपको hackers से बचने के लिए उसमें क्या करना पड़ता है, एंटिवारस को install करना पड़ता है, और हमारे पूरी privacy हमारे Microsoft Corporation के पास होती है, जिसमें वो हमारे privacy में भी दखलंदाजी दे सकते हैं, तो guys, ये था दो main point, चलते भी अपडेट कर सकता है, Linux developer हर problem पर नजर बनाये रखते हैं, जिससे हर छोटे छोटे problem पर अपडेट आ जाती है, केने का means ये guys, इसका जो open source feature है, कि आप खुद भी modify और अपडेट कर सकते हैं, that means, तो Linux क्या होता है, जो इनके developer है, वो क्या करते हैं, अगर इस operating system में कोई भ अपडेट कर लेते हैं, और आप उसको अपडेट कर लेते हैं, और सारी problem solve हो जाती है, वही जो Windows है, वही Microsoft Windows के software को तभी update करता है, जब उसमें कई सारे problem साने रखते हैं, जि हाँ guys, जब Windows में एक नहीं, कम से कम 2, 4 या 6, 10 problem अगर आ गई, तभी Windows updating mode पे जाता है, Windows update होता है, जब ही वो update होता है, वही हमारा Linux है, उसमें अगर एक भी problem आ गई, तो तुरंत वो upgrading या updating mode पे आ जाता है, जिसे हम update करके अपने system की सारे problem को solve कर सकते हैं, चलता है next point की और concentrate करेंगी guys, इस्क्रीन पर, जो आपका Linux है, Linux में software को run करने के लिए बहुत कम driver किया हो सकता होती है, वही Windows में applications को run करने के लिए driver के और सकता होती है, guys यह point आपके लिए बहुत ही important है, तो please आपको इस session को skip नहीं करना है, जो भी viewers ने हमारे इसमें comment किया था, उनके लिए especially video बनाए गया है, तो please इसको screenshot लेके रखें और not down करके रखें, चलते हैं guys, हम पने अगले session की और अग प्रिकुल सुरक्षित है, Linux, distribution आपकी किसी भी personal data collect नहीं करते हैं, और नहीं आपको अपने privacy की सुरक्षा के लिए और कोई tool की आवसकता पड़ेगी, मतलब कहने कमीस यह है guys, जो आपका Linux है, मैंने पहले ही कहा था, कि यह चाहे distribution के दोरान, क्या करता है, आपका कोई भी personal data क को collect नहीं करता है, और जिससे related जैसे आप Linux operating system का use कर रहे हैं, उस पे वो नजर बनाये रखता है, जो भी कमिया होती वो उसको absorb करता है, उसको distribute करता है, पर वो personal data को collect नहीं करता है, आपकी personal data को collect करके कहीं भी distribute वो नहीं करता है, वो आपकी privacy को बहुत ज़दा priority देता है, हम Windows में देखते हैं, वहीं आप Windows का इस्तमाल कर रहे हैं, तो आपको अपने privacy का ख्याल खुद ही रखना पड़ता है, अपने personal data के गलत इस्तमाल होने से बचाना होगा, जी हाँ guys, Windows में ऐसे काफी सारे OES Windows का use करते हैं, हमें settings में जाके काफी firewall on करना पड़ता है, कई सारे settings क आपकी सुरक्षा नहीं लेते हैं, सुरक्षा की जिम्मेदारी बिल्कुल भी नहीं लेते हैं, वो यहीं कहते हैं कि अपनी सुरक्षा आपके हाथों में खुद ही करिए, वहीं जो हमारे Linux होता है, वो कहता है कि हमारे user हैं, तो इनकी सुरक्षा करना हमारा परम करता भी है, यह तो important बहुत ही points है Linux और Windows के differences में चलते हैं next point की और बढ़ते हैं Linux programmers, bank और बड़ी-बड़ी company या Linux का प्रियोग करती है Linux हर जगह इस्तमाल किया जा रहा है वहीं आपका Windows जो है normal users Windows इस्तमाल करना ज़्यादा पसंद करते हैं कैने कमीस यह है guys जो आपकी बड़ी-बड़ी company होती है या जो programmers होते हैं उनके लिए काफी ज़्यादा easy होता है Linux का यूज करना क्योंकि अगर हम programming Windows पे करें ही तो वहां कहीं न कहीं difficulties आती है क्योंकि हमें GUI mode उतना ज़्यादा पसंद नहीं आता प्रोग्रामिंग के दौरान हम CUI का ज़्यादा यूज करना पसंद करते हैं और वही CUI ही हमारा काम आता है प्रोग्रामिंग के ड्यूरिंग तो यह जो Linux होता है इसको काफी ज़्यादा बड़ी-बड़ी company या यूज करती है प्रोग्रामर्स बहुत ज़्यादा यूज करते हैं वहीं Windows का यूज नॉर्मल यूजर्स करना पसंद करते हैं हलाकि company ओं में भी इसका यूज बहुत ज़्यादा हो रहा है ऐसा नहीं है कि company और government side में नहीं होता है होता है गाईज पर जो हमारा Linux है वह main purpose इसी के लिए बनाया गया है तो चलते हैं next slide पर और differences देख लेते हैं आपके सामने एक और differences आ रहा है गाईज छोटे device से लेकर बड़े से बड़े सुपर computer तक car, router, plane, phone, medical device, satellite, घड़ी हर जगे Linux का इस्तमाल हो रहा है कैने कमीज यह गाईज जो आपका Linux operating system है वो आपके सुपर computer यानि कि चाहे जितने भी अब हम बात कर लें बहुत सारे हम परम 10,000 जानते हैं और भाबा सिरीज भी जानते हैं, quantum computer भी जानते हैं तो उसमें भी क्या होता है Linux का यूज हो सकता है, गाई मैं यह नहीं कहे रहू कि उसमें होता ही होता है, मैं यह सिरली नहीं बोल सकती पर मैं यह कहना चाहूंगी कि super computers में Linux का यूज हो रहा है, यहां तक कि car में, router में, and plane, phone, medical devices में, satellite में, घड़ी में, हर जगे Linux operating system यूज हो रहा है यह हमारा जो windows है, और एक पॉइंट और देख लेते हैं, इसी के साथ साथ, आपका जो Linux operating system RAM और disk memory को limited amount में ही यूज करती है और पुराने hardware पर भी fast और बहतर performance देती है, कहने कमीस यह है, जो आपका Linux operating system होता है, यह RAM और disk memory को काफी, मतलब उसकी जो storage capacity होती है, काफी कम लेती है मतलब वो limited amount में भी अपना काम कर देती है, और अगर हमारे hardware पुराने हो चुके हैं, तब भी हमारे Linux operating system उस पे बहुत ही fast perform करता है, यह नहीं कि धीरे से slow से काम करें, जैसा कि हमारे Windows operating system में होता है, कुछ समय बाद हमारा क्या होता है, system बहुत धीरे धीरे काम करने लगता, processing speed कम होते चली आती है, फिर से हमें इंस्टाल करने के जरूर पड़ते है, Windows को format करके अपना से दूसरा, मतलब Windows हमें परचेज करके फिर से इंस्टाल करना पड़ता है, तो ऐसा Linux भी बिलकुल भी नहीं, क्योंकि मैं फिर से बता दू, Linux आपका एकदम open source operating system है, और वो भी free of cost Windows की और हम बढ़ेंगे, आपका जो Windows है, अगर आप अपने computer के पुराने hardware पर Windows 10 जैसे operating system install करेंगे, तो hardware उसे support नहीं करेगा, जी हाँ guys, जो आपका Windows operating system है, अगर hardware बहुत ज़्यादा पुराना है और आप उसमें Windows 10 डाल रहे हैं, install कर रहे हैं, तो वो क्या करता है, support नहीं कर आप Windows 10 का यूज़ करेंगे, तो guys, ये था Linux and Windows का differences, और मैं कुछ और भी important point बताना चाहूंगे guys, कि जो theme होती है, हमें Windows में, कुछ theme हमें मिलती है Windows में, पर वहीं अगर हम Linux की बात करें, तो हमें Linux में multiple Windows मिलते हैं guys, जिसकी मदद से हम इसका look बहुत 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 बना पाते हैं, और दूसरे सबसे important programming करना Linux पे आसान है, Windows पे कठीन है, तो I hope guys, ये वीडियो आपको बहुत पसंद दाया होगा, ये था whole analysis of difference between Linux और Windows, तो guys, चलते हैं अपने last के slide पर, जिसमें हम देखेंगे, please guys, हमारे channel को like, share and subscribe करें, और जो भी viewers फिर से कहना चाहूंगे, नए है, please ह हमारे channel को subscribe कर ले, thanks for watching this video